अस्सलाम वालेकुम। पिछले लेक्चर में हम लोगों ने जॉइंट डिफ्थोंग्स पढ़ा था और आज हम लोगों ने चैप्टर वही है, ठीक है? उसी चैप्टर में नेक्स्ट टॉपिक है consonant H. आज हम लोगों ने consonant H पढ़ना है, इसके बाद हमारा ये वाला चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद चैप्टर एट स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है? ये हमारा चैप्टर नंबर सेवन आज कंप्लीट होगा। तो इसमें अब हम लोगों ने consonant H पढ़ना है। अब consonant H जो है ये बहुत इजी है, ठीक है? जो हम लोगों ने अपना consonant R पढ़ा था ट्वेंटी थर्ड नंबर वाला, टोटल चौबीस कॉन्सोनेंट्स थे और पहले थ्री चैप्टर्स में हम लोगों ने अपने बाईस कॉन्सोनेंट्स पढ़ लिए थे, उसके बाद हमारे दो रह गए थे, तो उसके बाद हम लोगों ने अपना consonant R पढ़ लिया था, जो कि थोड़ा सा मुश्किल था क्योंकि उसमें थोड़े रूल्स जो हैं वो समझने वाले थे, प्रैक्टिस की ज़रूरत थी, क्योंकि प्रैक्टिस ना हो तो वो फिर भूल जाते हैं, तो इसीलिए। और consonant H जो है ये बहुत इजी है, ठीक है? मैं आपको समझा देती हूँ। इसके भी लिखने के उसी तरह दो तरीके हैं। आर की तरह इसकी भी दो टाइप्स हैं, एक डाउनवर्ड एक अपवर्ड। किस तरह से डाउनवर्ड किस तरह से लिखना होगा, छोटा सा छोटा सा सर्कल बना के इसको यूं कर देना होगा, ठीक है? और अप अपवर्ड किस तरह लिखना होगा, छोटा सा सर्कल बना के यूं कर देना होगा, ठीक है? हम लोगों ने सर्कल से स्टार्ट लेना है, यहाँ नीचे से स्टार्ट नहीं लेना या ऊपर से नहीं, ठीक है ना? सर्कल से स्टार्ट लेना है। सर्कल बनाया छोटा सा और यूं कर दिया, और जब अपवर्ड लिखना होगा तो छोटा सा सर्कल बना के इसको ऊपर लाइन ले जाएंगे, ठीक है? ये देखिए इस तरह से। तो ये समझ आ गई कि इसके दो रूल्स हैं, सॉरी दो टाइप्स हैं, एक डाउनवर्ड एक अपवर्ड, जैसे हम लोगों ने आर में पढ़ा था, ठीक है? तो इसके बाद इसके कुछ रूल्स हैं। कितने रूल्स हैं? एक दो हैं, दो तीन और चार। ये दोनों बहुत इजी हैं, सिर्फ ये दो रूल्स समझने वाले हैं, सिर्फ दो रूल इसमें। पहले रूल में क्या वो कह रहे हैं, ओनली एच स्ट्रोक और के और G comes after H use downward form. क्या कह रहे हैं कि जब कोई ऐसा वर्ड आएगा जिसमें हमारे पास सिंगल एच स्ट्रोक होगा, जैसे कि ये ही है, हे है, इसमें और कोई स्ट्रोक नहीं आ रहा। सिंपल हम लोग एच का स्ट्रोक लिखेंगे और साथ में वावल साइन लगा देंगे, ठीक है। कि जब हमारे पास सिर्फ एच स्ट्रोक आएगा या फिर हमारे पास एच स्ट्रोक के बाद के और जी आ रहे होंगे, के या फिर जी स्ट्रोक, जैसे हेक, एच के बाद के का स्ट्रोक आ रहा है, हेग, एच के बाद जी का स्ट्रोक आ रहा है, ठीक है। तो उसके लिए वो कह रहा है कि हम लोगों ने डाउनवर्ड फॉर्म यूज़ करनी है, ये वाली जिसमें ऊपर से सर्कल स्टार्ट होता है और नीचे की तरफ स्ट्रोक हम लोग लिखते हैं, ठीक है। सिर्फ इतनी सी बात याद रखनी है कि जब हमारे पास सिर्फ एच स्ट्रोक होगा या फिर एच स्ट्रोक के बाद के या जी होंगे तो हम लोगों ने डाउनवर्ड फॉर्म यूज़ करनी होगी। जैसे कि ही, सिंपल एच का स्ट्रोक वावल साइन लगा दिया, हे, सिंपल एच का stroke vowel sign second place वाला, हेक, एच स्ट्रोक और के का स्ट्रोक वावल साइन हेग, एच का स्ट्रोक जी का स्ट्रोक वावल साइन और नीचे टू डैशेस, मतलब कि ये इसका फर्स्ट लेटर कैपिटल है, ठीक है। और एक और बात ये कि दोनों लाइट में है, ठीक है, ये भी लाइट है और ये भी लाइट है, इनको हैवी नहीं लिखना, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा वो पेंसिल थोड़ी रुक गई थी तो मैंने वो लिखने की कोशिश की थी यहाँ पे, इसलिए हैवी हो गया, ठीक है, वरना इसको हैवी नहीं लिखना, ये सब लाइट हैं, ओके। और वो क्या कह रहे हैं कि जब डेरिवेटिव ऑफ वर्ड्स, ठीक है, जब हमारे पास एच जो स्ट्रोक है उसके साथ हमारे पास कुछ डेरिवेटिव्स आ जाएंगे तो उसके लिए भी हम लोग अपना डाउनवर्ड फॉर्म यूज़ करेंगे, ठीक है। जैसे कि हाईली, सिंपल, उसी तरह एच का स्ट्रोक डाउनवर्ड फॉर्म वाला और एल साथ में हाई, आई के साउंड आ रही है तो वॉवल साइन हम लोगों ने आई वाला यूज़ करना है, साथ में वॉवल साइन लगा दिया। और सो ये जहाँ पे मैंने पढ़ा था कि जब वर्ड में लास्ट में वाई आए तो लास्ट में हम लोग एक डॉट लगा देते हैं, ठीक है, चाहे हाई हैवी हो या लाइट हो। फिर उसी तरह वर्ड है हायर, सिंपल एच का स्ट्रोक, are का स्ट्रोक और डिप्थोंग, ठीक है। सेकेंड रूल वो क्या कह रहा है कि यहाँ पे हमने पढ़ा है के या फिर जी अगर एच के बाद आएंगे तो डाउनवर्ड फॉर्म यूज़ करनी होगी, और के और जी के अलावा और जो भी कॉन्सोनेंट्स आएंगे उनके साथ हम लोग अपवर्ड फॉर्म यूज़ करेंगे, सिंपल।
ठीक है? के और जी के साथ डाउनवर्ड फॉर्म और के और जी के अलावा और जितने भी कॉन्सोनेंट्स होंगे स्ट्रोक्स होंगे, उनके साथ हम लोग अपवर्ड फॉर्म यूज़ करेंगे। जैसे कि हैप्पी एच के साथ अब पी का स्ट्रोक आ रहा है के और जी का नहीं आ रहा पी का आ रहा है तो हम लोगों ने इसको अपवर्ड फॉर्म में लिखना है, जहाँ जिसमें नीचे से सर्कल स्टार्ट होता है और हम लोग इसको अपवर्ड लिखते हैं, साथ में पी का स्ट्रोक। इसी तरह होप एच का स्ट्रोक पी का स्ट्रोक हैवी एच का स्ट्रोक we का स्ट्रोक वावल्स हैं, ठीक है। अब क्या है? वो कह रहा है कि जब हम लोगों ने वर्ड होप लिखना होगा फ्रेज में तो उसको किस तरीके से लिखेंगे, ठीक है। यहाँ पे उसने स्ट्रोक्स का बता दिए इन दो रूल्स में कि के और जी के साथ किस तरह से लिखना होगा और बाकी जो कॉन्सोनेंट्स होंगे उनको एच किस तरह से लिखना होगा उनके साथ, ठीक है। और जो लास्ट दो रूल्स हैं उसमें ये एक वर्ड होप का बताया गया कि होप जब हमारे पास फ्रेज में आएगा तो कैसे लिखना है और ही किस तरह से लिखना है, ठीक है। यहाँ पे दोनों वर्ड्स को थोड़ा सा वो डिफाइन कर दिया है कि जब हम लोगों ने होप को फ्रेज में लिखना होगा तो हम लोग इसको हाफ टू स्ट्रोक पी, क्या मतलब इसका कि हम लोग एच को बीच में से रिमूव कर देंगे। एच जो है इसको हम लोग रिमूव कर देंगे। किस तरह से? अगर हम लोगों ने लिखना होगा I hope, simple हम लोगों ने लिखना होगा आई, आई मतलब वो डिफ्थोंग और पी का स्ट्रोक। जब हम लोगों ने फ्रेज में लिखना होगा, अगर फ्रेज में नहीं लिखना होगा तो हम लोग अपना पूरा होप ही लिखेंगे यहाँ पे जिस तरीके से हम लोगों ने लिखा है, ठीक है। अगर सिंगल में लिखना होगा तो हम लोग इसी तरीके से लिखेंगे, अगर फ्रेज में आएगा तो फिर हम लोग बीच में से एच को स्किप कर देंगे और सिर्फ पी वाला स्ट्रोक लिखेंगे, सिंपल। I hope इस तरह से लिखेंगे, डिफ्थोंग आई वाला और पी। फिर अगर लिखना पड़ जाए I hope you will, simple वही उसी तरह I hope you will, you मतलब यू वाला डिफ्थोंग, ठीक है। I hope you will, simple. I hope you are, I hope you are, R वाला स्ट्रोक, यहाँ पे विल था तो ये वाला स्ट्रोक एल वाला, आर है तो आर वाला स्ट्रोक। अब है वी होप, वी होप के लिए भी इसी तरह होगा, फ्रेज में ये लिखना है ना, वी वी होप इकट्ठे लिखना है फ्रेज में, तो वी फिर होप, पी का स्ट्रोक, एच हम लोगों ने स्किप कर दिया। वी होप यू आर, उसी तरह वी होप यू आर.
ठीक है, उम्मीद है कि आप लोगों को समझ आ गया होगा। बहुत सिंपल है, एच स्ट्रोक सबसे इजी है, ठीक है, इसमें कोई वो आ, मुश्किल बात नहीं है। अब लास्ट रूल में उसने बताया कि हम लोगों ने ही किस तरीके से लिखना है। ही उसने कहा है कि जब मिडल में या फिर एंड में आएगा, ठीक है, जब किसी सेंटेंस के दरमियान में या फिर आखिर में आ रहा होगा तो हम लोग इसकी शॉर्ट फॉर्म यूज़ करनी है, ये टिक, ठीक है, और ये हैवी में यूज़ होगा, ठीक है। लाइट में जो था वो बट के लिए यूज़ होता था और हैवी वाला जो है ये इसमें यूज़ होगा ही के लिए। लेकिन कब? जब हमारे पास ही मिडल में या एंड में आएगा, जैसे कि, और बाकी जो अगर स्टार्ट में आएगा तो उसके लिए हम लोग डाउनवर्ड एच ही यूज़ करेंगे, ठीक है। मैं आपको बताती हूँ, जैसे कि इफ़ ही, इफ़ के बाद आ रहा है ना ही, मतलब इसके आगे और कोई भी सेंटेंस होगा, मतलब वर्ड्स होंगे तो सेंटेंस मिलेगा, मतलब मिडल में आ रहा है, इफ़ ही जो है मिडल में आ रहा है, तो सिंपल पहले एफ वाला स्ट्रोक मतलब इफ़ और साथ में छोटा सा टिक ही। फिर है इफ़ ही शुड, इसमें भी अब मिडल में आ रहे हैं, इफ़ ही लिखा और शुड के लिए टिक लगा दिया, ये भी शॉर्ट फॉर्म है, पीछे पड़ चुकी है शुड की, ठीक है। लेकिन बट लेकिन जब हमारे पास हम लोगों ने ही विल लिखना होगा, ही अब स्टार्ट में आ गया ना, यहाँ पे हम लोगों ने पढ़ा बाद में आया, यहाँ पे मिडल में आया तो हम लोगों ने ये टिक यूज़ किया। लेकिन जब ही स्टार्ट में आएगा तो हम लोगों ने अपनी डाउनवर्ड फॉर्म ही यूज़ करनी है, डाउनवर्ड फॉर्म वाला एच और एल का स्ट्रोक, ठीक है। ये भी बहुत इजी है। तो इसका आप एक काम करें कि स्क्रीनशॉट ले लें, फिर मैं आपको बुक, बुक से भी स्क्रीनशॉट लेके दिखाती हूँ, ठीक है। आ, ये लें, सिंपल क्या पढ़ा कि दो टाइप्स हैं इसकी, डाउनवर्ड अपवर्ड, चार रूल्स पढ़े हैं। पहला रूल कि जब हमारे पास सिर्फ एच स्ट्रोक होगा या फिर एच जो है वो के और जी के बाद आएगा तो हम लोग डाउनवर्ड फॉर्म यूज़ करेंगे। और इसके अलावा अगर कोई और कोई consonant होगा तो उसके लिए अपवर्ड फॉर्म यूज़ करेंगे। फिर होप को अगर फिर फ्रेज में लिखना होगा, स्क्रीनशॉट ले लें, ठीक है। होप को फ्रेज में लिखना होगा तो एच को हम लोग स्किप कर देंगे, सिर्फ पी लिखेंगे, पी का स्ट्रोक सिर्फ फ्रेज की सूरत में। और जब ही लिखना होगा मिडल में या एंड में तो हम लोग उसकी शॉर्ट फॉर्म यूज़ करेंगे, छोटा सा टिक बिल्कुल स्ट्रेट और हैवी में।
और अगर स्टार्ट में आएगा तो फिर सिंपल एच वाला स्ट्रोक। अब बुक से ज़रा इसकी बाकी एग्जांपल्स की भी प्रैक्टिस कर लीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले लें, स्क्रीनशॉट ले लें। और यहाँ पे आगे ये इसकी एग्जांपल्स दी हुई हैं, ये इसको भी नहीं, ठीक है, इसको नहीं पढ़ना। ये दोनों एक्सरसाइजेस का स्क्रीनशॉट ले लें। इन दोनों के भी आप लोगों ने दो दो दफ़ा प्रैक्टिस करनी है एग्जांपल्स की और इन दोनों एक्सरसाइजेस की, ठीक है। अल्लाह हाफिज़।